अपनी सुरक्षा अपने हाथ में, और जिसने भी बोला है बिल्कुल ठीक बोला गाइस। इसी के साथ में इस ब्लॉग की शुरुआत करते हैं। मैं हूं Amar_the_NordenRider, स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए ब्लॉग में। आज के ब्लॉग में मैं बात करूंगा अपने राइडिंग गियर्स के बारे में, मैं कौन-कौन से राइडिंग गियर इस्तेमाल करता हूं जो कि मुझे प्रोटेक्शन देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ अपने राइडिंग गियर्स। ये हैं राइडिंग गियर जो मैं अपनी राइड के दौरान इस्तेमाल करता हूँ और ये राइडिंग गियर मुझे जो सेफ्टी प्रदान करते हैं। चलो डिटेल में बात करते हैं इन सब के बारे में। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले अपने हेलमेट के साथ में। ये जो हेलमेट है एज ऑफ now इसे इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये है एक्सोर कंपनी का, और इस पर जो सेफ्टी जो सर्टिफिकेशन है डॉट है, ई सी ई है, और यहाँ पे एक और है, यहाँ पे I S I. तो ये सेफ्टी के हिसाब से बहुत अच्छा हेलमेट है। यहाँ पिन लॉक है इसमें, जिससे जो होता है फोग नहीं होता है, उसकी फिल्म है, एंटी फोग की एक फिल्म लग रखी है इस हेलमेट में। तो जब राइडिंग के दौरान इसको बंद कर देते हैं तो उसमें फोगिंग नहीं होती है अंदर। और इसके साथ में एक और वाइज़र आता है इसके साथ में, ये यहाँ से इसको आप अप एंड डाउन कर सकते हैं। ये भी अच्छा सिस्टम दे रखा है इन्होंने। और साथ में इसका जो लाइनर है, इंटरनल लाइनर, वो भी आप रिमूव करके उसको वॉश कर सकते हैं। ये तो था हेलमेट के बारे में। ये मुझे पड़ा था फोर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का, ये मैंने ख़रीदा था विशाखापट्टनम में। हेलमेट के बाद अभी बात करते हैं राइडिंग जैकेट की। ये जैकेट जो है वो है स्टेल्थ ईवो rynox की, और इसके जो है प्रोटेक्टर शोल्डर एंड एल्बो के लिए नॉक्स के माइक्रोलॉक सी ई लेवल टू के प्रोटेक्टर हैं, दो दो प्रोटेक्टर हैं। और बैक के लिए भी नॉक्स का माइक्रोलॉक सी ई लेवल टू प्रोटेक्टर हैं। और जो चेस्ट के लिए हैं वो लेवल वन के हैं, नॉक्स के ही हैं, माइक्रोलॉक लेवल वन प्रोटेक्टर हैं। प्रोटेक्शन के हिसाब से जैकेट बहुत ज़्यादा सही है, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल ये जैकेट बना रखी है। जैसे इसमें वेंटिलेशन के लिए देखो ये दे रखे हैं, यहाँ से बाजू पे गर्मी में चला रहे हैं तो यहाँ से इस चेन को खोल सकते हैं, यहाँ से वेंटिलेशन के लिए हवा अंदर जाएगी बॉडी की वेंटिलेशन के लिए। दोनों बाजू पे एक है, और उसके बाद में बाजू के बाद में यहाँ पे है, ये देखो चेस्ट के बगल में है, दोनों साइड है, वेंटिलेशन के लिए फ्लैप हैं। इसके अलावा यहाँ ये देखो सामने चेस्ट के पास में से भी वेंटिलेशन के लिए इसको उठा सकते हैं ऊपर, यहाँ से भी हवा जाने के लिए है। बिकॉज ये touring jacket है, लॉन्ग राइड करते हैं, सारा सारा दिन आप इसको पहनते हैं तो वेंटिलेशन ज़रूरी है। विंटर सीज़न के लिए मुझे जैकेट के साथ में ये थर्मल लाइनर मिला है जो कि काफ़ी हद तक ठंड से बचाता है। और सर्दियों में मैंने जो वीडियोस बनाई हैं सभी में इस्तेमाल किया है, इस लाइनर को अंदर पहना है। जैसे मनाली गया मैं, चंबा गया और शिमला गया, इन सारी वीडियोस में ये मैंने इसको इस्तेमाल किया है। और मैंने जैसे बताया कि ये जैकेट ऑल वेदर है, सर्दियों में तो विंटर लाइनर मिल गया, और रेनी सीजन के लिए इसके साथ में मैंने ये rynox का ही ये बाय किया है रेन जैकेट।
और ये भी बहुत ही सही है। एक बार मैंने इसको अभी तक इस्तेमाल किया बारिश में तो बिल्कुल ड्राई रहा, मैं भीगा नहीं बिल्कुल मैं, तो अच्छा है ये भी। ये है रेन लाइनर। ये जो राइडिंग जैकेट है वो मुझे पड़ी थी twelve thousand seven hundred fifty rupees की विद थर्मल लाइनर के साथ में। जो रेन जैकेट थी मुझे पड़ी थी थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की। और अभी बात होगी जैकेट की, रेन जैकेट की, और इसके बाद चलते हैं पैंट पे। मैं जो riding pant इस्तेमाल करता हूँ वो है rynox की ही स्टेल्थ वो riding pant है। ये पूरी ब्लैक कलर में है मेरे पास में। और इसमें पीछे देखो ये रिफ्लेक्टिव टेपिंग कर रखी है इसमें, जिसमें रात को राइड करते टाइम विजिबिलिटी आपकी थोड़ी सी इंक्रीज होती है। और ये इस पे आपको यहाँ पे भी नीज पे दो प्रोटेक्टर मिलते हैं, वही Rynox micro lock C E level two के प्रोटेक्टर मिलते हैं, और हिप पे भी दो प्रोटेक्टर मिलते हैं यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, वो भी इसके ये नोक्स के micro lock C E level two protector हैं। और साथ में यहाँ वेंटिलेशन के लिए भी है, गर्मियों के दौरान राइड कर रहे हैं तो उसके लिए। ये देखो इस पे भी यहाँ पे थाइस के पास में दे रखा है इन्होंने, ये पूरा सिस्टम बना रखा है। यहाँ से ऐसे करके थाइस के थ्रू आपकी जो एयर है अंदर जाएगी और गर्मी से आपको बचाएगी। ये देखो ये दोनों इस पे दे रखा है, एक पे है, दोनों साइड है, ये देखो दोनों साइड है, दोनों लेग्स पे है। तो यहाँ से गर्मियों के दौरान आप खोल सकते हैं, नहीं ठंड है तो इसको बंद रख सकते हैं। इस पूरा सिस्टम बना रखा है, बहुत अच्छा है ये भी। riding pant जो मुझे पड़ा है eight thousand nine hundred fifty rupees का। riding pant के बाद में बात करते हैं राइडिंग बूट की। राइडिंग बूट जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ ये राजो का है, वाटर प्रूफ है बिल्कुल। और इसको मैंने बहुत सारी राइड पे इस्तेमाल किया है और बिल्कुल पाँव आपका अंदर से गीला नहीं होता है। और इसमें अंदर का लाइनर जो है वो ब्रीथेबल है, जिससे कि स्वेट भी नहीं आता, आपका पाँव जो होता है स्वेट नहीं होता। मैंने बहुत सारी राइडिंग पे इस्तेमाल किया, सुबह पहनता था और रात को खोलता था। और साथ में यहाँ रिफ्लेक्टिंग ये लगा रखी है टेप, जो पीछे से रात को विजिबल रहते हैं आप, आपकी विजिबिलिटी जो और ज़्यादा इंप्रूव होती है। और ये इसमें सिस्टम है बेलक्रो का है, तो बड़ा सिंपल है। इसको यहाँ से खोलो और इसको पहनो और फिर से आपको कोई लेस लूस का झंझट नहीं है, फिर ऐसे बंद कर दो, अच्छा है। और यहाँ तक आपका नी जो है प्रोटेक्ट रहता है। हम जब भी रेन होती है तो उस टाइम पे मैं इन बूट के साथ मैं पहन लेता हूँ राइडिंग सॉक्स। तो ये rynox की ही वाटरप्रूफ राइडिंग सॉक्स है जो मैं इस्तेमाल करता हूँ। और ये सास पास वाली राइड में मैंने इसको इस्तेमाल किया था, एक बार ही इस्तेमाल किया था। नॉर्मल बूट्स के साथ में भी इस्तेमाल करोगे इन सॉक्स को तो इन सॉक्स ऐसे डिजाइन किए हैं कि इनके अंदर ना पानी नहीं जाएगा। बाहर से भले ही पानी में ये पूरा डिप हो जाए, आपका पाँव पानी में, इन सॉक्स को पहने हो अगर आपका पाँव पानी में चला जाता है या आपके शू के अंदर पानी आ जाता है तो आपका जो पाँव वो अंदर से गीला नहीं होगा, उस हिसाब से ये डिजाइन की है। और ये राइडिंग सॉक्स मुझे पड़ी है three thousand six hundred fifty three rupees की। और राइडिंग बूट का प्राइस बताना भूल गया मैं आपको, राइडिंग बूट पड़े हैं मुझे seven thousand two hundred fifty three rupees के। तो इन बूट्स के बाद में और सॉक्स के बाद में बात करते हैं। और एक, हाँ एक और चीज़ मैं तो भूल ही गया, जो राइडिंग जैकेट है ना उसके साथ में आपको ये लंबर सपोर्ट बेल्ट मिलती है, वो उसी जैकेट के साथ आती है। राइडिंग के दौरान, बहुत लॉन्ग राइडिंग के दौरान आपकी बैक केक करने लगती है, लोअर बैक, तो आप जैकेट में ही अंदर वो सिस्टम बना रखा है, उसमें ये रहती है और उसी के थ्रू अपना इसको टाई कर सकते हैं, जिससे जो होगा आपकी जो बैक को वो सपोर्ट मिलेगा और लॉन्ग राइडिंग के दौरान जो आपका बैक पेन नहीं होता है इस बेल्ट से। ये राइडिंग जैकेट के साथ में आती है। रेन जैकेट के साथ में मैं rynox का ही रेन पैंट इस्तेमाल करता हूँ। ये मुझे पड़ा है ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का। और इसमें भी देखो बैक में रिफ्लेक्टिंग टेप दे रखी है विजिबिलिटी के लिए और बहुत अच्छा है। मैंने साइज़ थोड़े से बड़े लिए हैं रेन जैकेट और रेन पैंट का, बिकॉज समटाइम आप जब उसको पहनते हैं राइडिंग जैकेट के ऊपर riding pant के ऊपर, तो थोड़ा सा मैंने इसलिए लूज लिया कि वो टाइट ना हो। राइडिंग जैकेट के साथ जो थर्मल लाइनर पहनते हैं ऊपर वाला, वो तो मैंने आपको दिखा दिया, और ये है नीचे जो आप पहन सकते हैं राइडिंग पैंट के अंदर ये पहनते हैं, जिससे आप ठंड से बचते हैं। ये देखो, ये भी आ, उसी के साथ में राइडिंग पैंट के साथ में आया है और यहाँ पे जिप लग रही है। ये देखो riding pant के अंदर एक जिप है जिसके साथ में अटैच हो जाता था, ऐसा नहीं कि ऊपर नीचे होता रहता है, ये अटैच हो जाएगा उसके साथ में, पैंट के साथ में, इजीली आप इसको पहन सकते हैं। और बहुत अच्छा मटेरियल है इसका, और इसने भी मुझे सर्दियों में बहुत बचाया है। ये हो गया। और ग्लव्स की बात करते हैं अभी। जो ग्लव्स मैं इस्तेमाल करता हूँ ये रॉयल एनफील्ड के ग्लव्स हैं, और ये मैंने ढाई तीन साल पहले लिए थे, जब मैंने रॉयल एनफील्ड हिमालयन परचेज़ की थी तब लिए थे, और तब से इस्तेमाल कर रहा हूँ। बहुत अच्छे चले। अभी तो मुझे लग रहा है ज़रूर लग रही है मुझे इसको चेंज करने की, पर अभी तक ये फटे नहीं हैं, बहुत अच्छे हैं। ये देखो, और ये मुझे पड़े थे सत्रह सौ रुपये के, मैंने रॉयल एनफील्ड के शोरूम से लिए थे। तो ये हैं। और इनके साथ में ये तो हो गया जनरल यूज़ के लिए या नॉर्मल जब भी मैं राइड करता हूँ। और जब ठंड होती है तो उसके लिए मैं इस्तेमाल करता हूँ rynox के ड्राई आइस ग्लव्स। और अभी तक मैंने इनको ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया। मैंने साचवास वाली राइड पेन को पहना था, मैंने फर्स्ट टाइम पहना था उस टाइम पे, मैंने ख़रीद के रख लिए थे और फर्स्ट टाइम पहना था, तो मुझे अनकम्फर्ट लगा थोड़ा सा। एक्चुअली ग्लव्स कोई भी आप लेते हो, आप थोड़ा सा वन वीक उनको पहन के चलाओगे तो भी वो थोड़ा सा कंफर्टेबल होता है। सच फास्ट वाला रोड बहुत खतरनाक है, तो उस टाइम पे मेरा वो क्लच और वो कॉम्बिनेशन बन नहीं रहा जब मैं इसको पहन के चला रहा था, तो मैंने खोल दिए। बट जितनी देर भी मैंने पहने उस टाइम आइस गिर रही थी, तो उसमें उसने मेरे हाथ को प्रोटेक्ट किया, बिल्कुल मेरे हाथ सूखे थे और बहुत अच्छे हैं अंदर से। अभी पहने हैं, देखो अभी क्या है कि इसको मैंने पहन के चलाऊँगा ना तो अभी ये थोड़ा सा आपके हाथ के हिसाब से एडजस्ट होंगे, और तो इसका कुछ ज़्यादा इस्तेमाल मैंने किया नहीं है। ये पड़े थे मुझे four thousand two hundred fifty rupees के। तो ये थे ग्लव्स। और इसके बाद में मैंने एक और नई चीज़ अपने राइडिंग गियर में ऐड की है। रिसेंटली मैंने ख़रीदे हैं rynox के नी गार्ड। इसको ना आप जब भी राइडिंग पैंट ना इस्तेमाल कर रहे हैं, राइडिंग पैंट नहीं पहन रहे हैं, तो आप नॉर्मल पैंट पे इसको पहन सकते हैं। और ये मैंने ख़रीदे थे अमृतसर वाली राइड पे, और ये पड़े हैं मुझे चार हज़ार तीन सौ पचास रुपये के। तो ये भी मैंने rynox के इस्तेमाल कर रहा हूँ, इस सी ई सर्टिफाइड है ये भी। अभी बात करते हैं लास्ट आइटम की, ये है बालक्लावा।
जो rynox का इस्तेमाल करता हूँ और ये राइडिंग के दौरान बहुत आपको मदद करता है। पहन के दिखाता हूँ आपको, ये हेलमेट के अंदर पहनता हूँ इसको मैं। ये देखो, जब इसको पहनते हैं ना तो जनरली आप राइड करते हैं, लॉन्ग राइड करते हैं, और दो धूल जो होती है, डस्ट जो होती है वो आपके नाक के अंदर जाती है, ठीक है, तो ये उससे प्रोटेक्ट करता है आपको। और ऊपर से अगर वो सर स्वेट कर रहा है तो उसको भी अब्जॉर्ब करता है, जिससे कि वो आपके आंखों के ऊपर नहीं आता है। तो उसके लिए मैं इस्तेमाल करता हूँ उसको। और ये पड़ा है मुझे सिक्स हंड्रेड का। तो गाइज़ ये था राइडिंग गियर्स के बारे में। मैंने अपनी ज़रूरत के हिसाब से, अपने बजट के हिसाब से राइडिंग गियर खरीदे हैं। आप भी अपनी ज़रूरत और बजट के हिसाब से राइडिंग गियर ले सकते हैं, बट आपको जो एसेंशियल चीज़ें हैं, हेलमेट, ग्लव्स, वो तो ज़रूर आपको पहनने हैं राइडिंग के दौरान पे। और जब आप riding pant, अगर राइडिंग जैकेट नहीं ले पा रहे हैं तो नी गार्ड और एल्बो गार्ड भी परचेज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे प्राइस में मिल जाएंगे मार्केट में। बहुत सारे ऑप्शन हैं। अपने बजट के हिसाब से और अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप भी राइडिंग गियर अपने लिए लीजिए, ताकि जो आपकी प्रोटेक्शन है वो हो पाए। एक बार जो डैमेज हो जाता है व्हीकल पे वो ठीक हो जाएगा, जब बॉडी में डैमेज होता है वो उसको ठीक होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा परेशानियां झेलनी पड़ती हैं और आपको बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल लॉस भी होता है। तो उससे बचने के लिए आप राइडिंग गियर जो है इस्तेमाल ज़रूर करें राइड के दौरान में। सो गाइस ये था आज का ब्लॉग, और आपका ब्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और इसी के साथ मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ। जिन्होंने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। और मिलूंगा आप सभी से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care guys, ride safe and stay safe.